नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the book society में, जहां हम आज की क्लास में subject code BPAS184 के चैप्टर नंबर 3 की बात करेंगे, जहां हमारे चैप्टर का नाम है संभारण और आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन और उनके बीच अंतः संबंध। यदि आपने पिछले दो चैप्टरों की वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले उन वीडियोस को ज़रूर देख लीजिए, ताकि आपको सब्जेक्ट को समझने में, चैप्टर को समझने में आसानी हो। जहां इस चैप्टर की यदि बात की जाए तो इस चैप्टर से तीन प्रमुख प्रश्न बनते हैं। सबसे पहला प्रश्न यही बनता है कि आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन से आप क्या समझते हैं तथा संभारण और आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन में क्या अंतर है। दूसरा क्वेश्चन ये बनता है कि आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन की प्रमुख गतिविधियों और प्रक्रियाओं का वर्णन कीजिए। इसके साथ साथ आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन की प्रमुख चुनौतियों का वर्णन कीजिए। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए ताकि तीनों ही प्रश्नों के उत्तर आपको मिल सकें। तो चलिए चैप्टर की स्टार्टिंग करते हैं। हर चैप्टर की तरह इस चैप्टर की भी एक प्रस्तावना दी गई है जिसमें कुछ अच्छे वर्ड्स हैं जिन्हें पढ़ना जरूरी है, इसलिए हम प्रस्तावना पर भी चर्चा इस वीडियो में करेंगे। तो देखिए, जब हम आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन की बात करेंगे इस चैप्टर में तो इसे हम शॉर्ट में बोलेंगे एससीएम, यानी कि सप्लाई चेन मैनेजमेंट। आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? सप्लाई चेन मैनेजमेंट, और इसके लिए हम शॉर्ट वर्ड यूज़ करेंगे एससीएम। तो देखिए, आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन यानी कि सप्लाई चेन मैनेजमेंट जो है, इसमें जितनी भी गतिविधियां शामिल होंगी, जितनी भी गतिविधियां शामिल होंगी वो बिल्कुल जीरो से लेकर अंत तक होंगी। अब देखिए, जीरो से लेकर अंत तक का मतलब पता क्या है कि यानी कि एक औद्योगिक इकाई के लिए जीरो का मतलब यह है कि वो सबसे पहले जिस चीज़ का भी निर्माण करना है उस चीज़ के लिए कच्चा माल खोजती है। जिस भी चीज़ का निर्माण करना है उसके लिए कच्चा माल ज़रूर होगा, और उस कच्चे माल का क्या करा जाएगा, पहले ख़रीदा जाएगा, फिर उसका स्टॉक किया जाएगा, फिर उसके बाद उससे विनिर्माण किया जाएगा और फिर तैयार सामान को उपभोक्ता तक पहुंचाया जाएगा। ये पूरी पूरी जो चैन सिस्टम है इसे हम सप्लाई चेन सिस्टम कहेंगे। और इसमें कोई भी त्रुटि ना रह जाए, इसमें कोई भी कमी ना रह जाए, उपभोक्ता तक अंतिम संतुष्टि पहुंचे, इसके लिए जो हम अध्ययन करेंगे वो कहलाएगा सप्लाई चेन मैनेजमेंट। यानी कि कच्चे माल से विनिर्मित सामान, फिर उसके बाद बाजार तक पहुंच, बाजार से उपभोक्ता तक पहुंच, ये इसमें जो पूरा का पूरा प्रोसेस होगा इसे तो हम सप्लाई चेन कहेंगे। लेकिन ये पूरा प्रोसेस होता कैसे है, इस पूरे प्रोसेस में समस्याएं कैसे हैं, इन पूरे प्रोसेस की समस्याओं को हल कैसे किया जा सकता है, इसके साथ साथ उपभोक्ता से अधिक से अधिक अच्छी कनेक्टिविटी कैसे स्थापित की जा सकती है, ये जब सारी चीज़ों को हम पढ़ते हैं तब हम ये कहलाता है एससीएम यानी कि सप्लाई चेन मैनेजमेंट। तो सप्लाई चेन मैनेजमेंट की बात की जाए तो एक छतरी की तरह है जिसने बहुत सारे प्रोसेस को, बहुत सारी प्रक्रियाओं को, बहुत सारे सिस्टम को एक साथ जोड़ रखा है, ऐसा इस चैप्टर की प्रस्तावना कहती है। तो I hope so supply chain management का अर्थ आप समझ चुके हो प्रस्तावना से।
आगे ये बताया गया कि जो सप्लाई चेन मैनेजमेंट है इसका अवधारणात्मक ढांचा क्या है, यानी कि ये कैसे काम करता है। तो देखिए, जो ये आपूर्ति श्रृंखला है यानी कि जो सप्लाई चेन है, ये अपने आप में अकेले कभी नहीं होती। जब जब हम सप्लाई की बात करेंगे वो डिमांड से जुड़ी होगी, क्योंकि बिना डिमांड के सप्लाई हो ही नहीं सकती। उपभोक्ता डिमांड करेगा तभी तो सप्लाई होगी। इकोनॉमिक्स का नियम है कि अगर सप्लाई ज़्यादा हो गई और डिमांड कम रह गई तो चीज़ें सस्ती हो जाएंगी, एक तरीके से मंदी की स्थिति आ जाएगी अगर सप्लाई ज़्यादा हो गई डिमांड कम हो गई। तो मार्केट में डिमांड हमेशा बनी रहनी चाहिए। एक अच्छी और गतिशील अर्थव्यवस्था के लिए मार्केट में डिमांड होनी ही चाहिए। तो ये जो डिमांड और सप्लाई का यानी कि मांग और आपूर्ति के बीच का जो ये संबंध है ये बहुत ही जटिल होता है और एक ये बहुत बड़े नेटवर्क पर आधारित होता है। और जब उसी नेटवर्क में जितने भी संगठन काम कर रहे हैं, वो जितनी भी सुविधाएं दे रहे हैं, वो जितने भी कार्य कर रहे हैं, वो जितनी भी एक्टिविटी कर रहे हैं, चाहे वो वस्तुओं के उत्पादन से संबंधित हो या उसके वितरण से संबंधित हो या सेवा से संबंधित हो, ये पूरा का पूरा सिस्टम आपूर्ति श्रृंखला कहलाता है और इसी का अध्ययन आपूर्ति श्रृंखला मैनेजमेंट यानी कि आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन कहलाता है। इसमें हर स्तर पर एक ही लक्ष्य होता है कि किस प्रकार सामान तैयार किया जाए और तैयार सामान को उपभोक्ता तक कैसे पहुंचाया जाए। आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन एक एकीकृत करने का कार्य है जिसमें सारी व्यापारिक कार्यों और प्रक्रियाओं को अपने व्यवसाय या कंपनी के लिए इस प्रकार से प्रबंधित करना है कि उनकी एफिशिएंसी, उनकी जो क्षमता है लगातार बढ़ती जाए। तो संभारण प्रबंधन की जितनी भी गतिविधियां, चाहे उत्पादन का संचालन हो, चाहे वो सारी प्रक्रिया हो, चाहे वो मार्केटिंग हो, चाहे वो बिक्री हो, चाहे मॉडल नंबर हो, चाहे बजट हो, चाहे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो, सब चीज़ें इसमें शामिल हो जाती हैं। तो आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन जो शब्द है ये प्रमुख व्यावसायिक प्रक्रियाओं के लिए यूज़ किया जाएगा। अंत में उपयोग करने वाले उपभोक्ताओं तक किस प्रकार से तालमेल बनाया जाए, इस चीज़ पर इसमें ध्यान दिया जाएगा। आजकल बड़े पैमाने पर तकनीक के क्षेत्र में एक और पक्ष काम कर रहा है, तीसरा पक्ष। देखिए, टू पार्टी, फर्स्ट पार्टी कौन है? कस्टमर है। सेकंड पार्टी कौन है? जिससे वो सामान ले रहा है। तो दो ही पार्टियां होती थी, लेकिन थर्ड पार्टी आजकल बड़े पैमाने पर योगदान दे रही है, जो कि इंफॉर्मेशन दे रही है, ट्रांसपोर्टेशन दे रही है, कम्युनिकेशन दे रही है। तो आजकल का जो उपभोक्ता है, पता है वो क्या चाहता है? वो चाहता है उसे अच्छा सामान मिले, सामान की अच्छी गारंटी मिले और वो पर्यावरण के हिसाब से हो और रिसाइकलिंग भी हो सके। तो इन सब चीज़ों का ध्यान हम सप्लाई चेन मैनेजमेंट में रखते हैं। तो अब आपको पता चल गया होगा इसकी सप्लाई चेन मैनेजमेंट किस प्रकार से मार्केट के अंदर काम कर रहा है।
अब आगे हमें यही बताया जाएगा कि सप्लाई चेन मैनेजमेंट और संभारण में क्या अंतर है। यदि आपने पिछले चैप्टर की वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले उन वीडियोस को ज़रूर देख लीजिए, नहीं तो चैप्टर समझ में आपको नहीं आएगा। इसके साथ साथ यदि लेक्चर समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ताकि और भी सब्जेक्ट कोड की जो वीडियो है वो आपको समय पर प्रोवाइड हो सकें। अब बात आती है कि संभारण और आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन में क्या अंतर है। तो आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन हम जानते ही हैं और संभारण भी हम जानते हैं, जो कि हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा है। तो सीधे सीधे हम बात करते हैं कि संभारण और आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन में क्या अंतर है, जो कि यहाँ से दिया गया है। तो संभारण और आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन के बीच में जो अंतर है वो पहला अंतर ये है कि जो आपूर्ति श्रृंखला है ना, इसके कार्य ज़्यादा हैं, इसमें जटिलताएं ज़्यादा हैं, जबकि जो संभारण है ना, संभारण, संभारण का मतलब क्या होता है? देखो, संचय करना, इकट्ठा करना। तो ये संभारण एक अलग कार्य है जो उत्पादन के आपूर्तिकर्ता और उपभोक्ताओं के बीच संचालन पर ध्यान देता है। इसके अलावा संभारण का मतलब तो मूवमेंट से हो गया, यानी कि सप्लाई चेन को बनाए रखने से हो गया, ठीक है, जिसके लिए वो व्यक्ति वस्तुओं को क्या करेगा, संभारण करेगा, वस्तुओं को इकट्ठा करेगा, स्टॉकिंग करेगा, ताकि वस्तुओं का जो प्रवाह लगातार बना रहे। अगर स्टॉक में ही माल नहीं होगा तो मार्केट में माल का प्रवाह कैसे बना रहेगा, फ्लो कैसा बना रहेगा। जबकि जो आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन है यानी कि एससीएम है, ये सारी गतिविधियों का संचालन की बात करेगा, यानी कि वो सिर्फ सामान की आपूर्ति की बात करेगा, लेकिन सारी गतिविधियों का संचालन किसमें होगा, एससीएम में। जितनी बड़ी बड़ी व्यापारिक क्रियाएं होंगी, चाहे कंपनी के अंदर हो चाहे कंपनी के बाहर हो, सारे के सारे किसके अंदर आएंगी, एससीएम में। संभारण प्रबंधन परिवहन कार्यों से संबंधित रहेगा, जैसे एक स्थान से दूसरे स्थान तक निश्चित समय में, निश्चित भाड़े पर, निश्चित किराए पर। संभारण का काम होगा उपभोक्ताओं की आवश्यकताओं की संतुष्टि करना। लेकिन जो सप्लाई चेन मैनेजमेंट है उसका उद्देश्य पता क्या होता है? उसका उद्देश्य ग्राहकों की आवश्यकता की पूर्ति करना तो करना होता ही होता है, साथ ही एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज भी प्राप्त करना होता है कि हाँ भाई हमारी कंपनी अन्य कंपनी से अच्छी है। ये भी इस चीज़ में देखा जाता है क्या, सप्लाई चेन मैनेजमेंट में। एससीएम ना अधिक कार्यों का नियंत्रण करता है, उपभोक्ता संतुष्टि प्राप्त करने के साथ साथ वो दूरगामी दृष्टि भी रखता है, अधिक से अधिक लाभ कमाने की बात करता है, मांग और पूर्ति के बीच में संबंध की बात करता है, कम से कम लागत आए इस चीज़ की बात करता है। एक अकेला संगठन संभारण में लगा हो सकता है, जबकि एससीएम में बहुत सारे संगठन हो सकते हैं। एससीएम संभारण की तुलना में एक नई संकल्पना, यानी कि संभारण एक पुरानी संकल्पना है, जबकि एससीएम एक नई संकल्पना है जो कि जिसके अंतर्गत बहुत सारी गतिविधियां होती हैं। तो हम समझ गए क्या कि संभारण आपूर्ति श्रृंखला प्रक्रिया का एक भाग है जो कि योजनाएं बनाता है, उसे लागू करता है, उपभोक्ता की मांगों को पूरा करने के लिए अपनी एफिशिएंसी को बढ़ाने की बात करता है, वस्तुओं को भंडारण देता है, सेवाएं देता है, सूचनाओं का नियंत्रण करता है। ये सब कौन करता है, संभारण। जबकि आपूर्ति श्रृंखला क्या करती है, ये पारंपरिक कार्यों और उसकी कंपनी के अंदर और कंपनी के बाहर आपूर्ति में क्या-क्या समस्याएं आएंगी और उन समस्याओं को कैसे हल किया जाएगा, इन सब का ध्यान दिया जाता है।
इसके अलावा औद्योगिक इकाइयों से बाजार तक सामान कैसे पहुँच रहा है, लोग उपभोग करने के बाद अपनी प्रतिक्रियाएँ क्या दे रहे हैं, सामान अच्छा है या नहीं है, ये सारी गतिविधियाँ एससीएम के अंतर्गत ही आती हैं। तो संभारण प्रबंधन एक छोटा सा भाग है, जबकि एससीएम अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ है। तो अगर क्वेश्चन ये आता है कि संभारण और आपूर्ति श्रृंखला के बीच में अंतर बताइए, तो I hope so इस प्रश्न का उत्तर आप कर देंगे। आगे चैप्टर में यह है कि आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन में की क्या गतिविधियाँ हैं, क्या प्रक्रियाएँ हैं। तो आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन के अंतर्गत बहुत सारी एक्टिविटी होती हैं, बहुत सारी गतिविधियाँ होती हैं। कई बार जो ये गतिविधियाँ होती हैं ये एक दूसरे से जुड़ी भी होती हैं और कई बार ये बिल्कुल अलग-अलग भी होती हैं। तो देखो, जब हम आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन की गतिविधियों का अध्ययन करेंगे तो उसमें सबसे पहला काम ये होगा प्लानिंग, यानी कि नियोजन। देखिए, किसी भी काम को पूरा करने का जो गारंटी होती है वो प्लानिंग ही होती है। अगर हम बिना बिना प्लानिंग के कोई काम कर रहे हैं, बिना प्लानिंग के कोई बिजनेस कर रहे हैं, इवन कोई शॉप भी खोल रहे हैं, तो उसके चलने की कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि अचानक से बहुत सारी डिमांड आ जाए जब भी हम नहीं पूरा कर पाएंगे अगर हमारी प्लानिंग नहीं है। और डिमांड आए, पहली बात यही बड़ी बात है। तो जो हमारा उत्पाद है, जो हमारी सेवाएं हैं, वो उपभोक्ताओं को संतुष्ट कर रही हैं या नहीं कर रही हैं, संसाधनों का उपयोग हम कैसे करें कैसे ना करें, ये मैनेजमेंट का काम होता है, ये प्लानिंग का काम होता है, जो कि किसी काम को करने से पहले हमें सोचना चाहिए। तो जो आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन है उसमें पहली गतिविधि क्या है कि हमें काम की क्या करनी है, प्लानिंग, फिर उसके संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करनी है। अब चाहे इन्फॉर्मेशन के लिए हमें टेक्नोलॉजी का यूज़ करना पड़ जाए, कंप्यूटर का यूज़ करना पड़ जाए, या फिर अपने ही व्यक्तियों को मार्केट में उतारना पड़ जाए, सर्वे करवाने पड़ जाएँ, क्योंकि सभी चीज़ों की विस्तृत सूचनाएं बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं यदि हमें अपने व्यवसाय को गतिशील बनाए रखना है तो। थर्ड वन, सोर्सेस। अब तीसरी बात यह है कि अगर हमें अपना व्यवसाय करना है तो हमें सोर्सेज की तरफ भी ध्यान देना पड़ेगा। हमें ये ध्यान करना पड़ेगा कि हम क्या उत्पादन कर रहे हैं, ये उत्पादन कैसे किया जाएगा, किसके लिए किया जाएगा। और जब हमें इस प्रश्न का उत्तर आ जाए तो हम ये देखेंगे कि इसके लिए हम सामान कहाँ कहाँ से प्राप्त करेंगे, कच्चा माल कहाँ से मिलेगा, ऊर्जा कहाँ से मिलेगी, सामान कहाँ जाएगा, ट्रांसपोर्टेशन कैसे मिलेगा, ये सारे सोर्सेस हो जाएंगे। चौथी चीज़ है उत्पादन। विनिर्माण में, विनिर्माण मैंने बताया था आपको पिछली वीडियो में कि प्राकृतिक रूप से कच्चे माल को जब हम मूल्यवान वस्तुओं में बदल देते हैं, जैसे लकड़ियों को काटा और फर्नीचर बना दिया, लोहे को पिघला दिया और मशीनें बना दी, तो जो ये विनिर्माण होता है ये आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधक को उत्पाद के लिए सभी कार्य बताता है, सभी उत्पाद, चाहे उसकी टेस्ट, चाहे उसका टेस्ट करना हो, चाहे पैकेजिंग करनी हो, चाहे लेबल लगाना हो, इन सब ये सारी चीज़ें प्रोडक्शन के अंतर्गत आती हैं। और ये आपूर्ति श्रृंखला का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा होता है, क्योंकि किसी सामान की पैकिंग, किसी सामान की लेबलिंग, सामान की प्योरिटी, सामान में क्या क्या चीज़ें लगी हुई हैं, इस सब पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है। तो पहली एक्टिविटी क्या है, प्लानिंग करेंगे, फिर इंफॉर्मेशन इकट्ठी करेंगे, फिर सोर्सेज पता लगाएंगे और फिर प्रोडक्शन करेंगे। प्रोडक्शन हो गया तो अब क्या करोगे आप, डिलीवरी करोगे।
डिलीवरी के लिए आप गोदामों की व्यवस्था करोगे, पहले स्टोर बनाओगे और फिर वहीं स्टोर से ही उपभोक्ता तक सामान पहुंचाओगे। क्योंकि हो सकता है कि आपकी जो औद्योगिक इकाई हो वो राज्य किसी एक राज्य में हो, लेकिन आपको तो सामान हर जगह पहुंचाना है, तो इसके लिए आप छोटे-छोटे मिनी स्टोरों की स्थापना करवाओगे या फिर छोटे-छोटे जो रिटेलर या थोक व्यापारी हैं उनसे क्या करोगे, आप कांटेक्ट करोगे। अब आपने माल की डिलीवरी कर दी है तो अगली जो समस्या आती है वो आती है कि वस्तुओं की वापसी। ये इस प्रणाली का सबसे लचीला भाग होता है, सबसे जिम्मेदार चीज़ यही होती है। ये है ना ग्राहकों की संतुष्टि से जुड़ा होता है कि यदि आपका सामान उपभोक्ता को नहीं पसंद आया तो माल की वापसी हो। तो आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन में कितनी गतिविधियां हो गई? छह गतिविधियां हो गई। Planning, information sources, production, delivery और वस्तुओं की वापसी। इसके अलावा कुछ प्रक्रियाएं भी होती हैं इसमें, कुछ प्रोसेस भी है। वो प्रोसेस क्या है इसकी चर्चा आगे की गई है। तो जो एस सी एम है इनके जो प्रोसेस है वो सबसे पहला प्रोसेस ये है कि हम उपभोक्ता के संबंध पर ध्यान देंगे, कस्टमर रिलेशनशिप पर ध्यान देंगे। हम ऐसी प्लानिंग बनाएंगे, हम इस प्रकार से कंट्रोल करेंगे कि उपभोक्ताओं की जो परस्पर क्रियाएं हैं वो हमें पता चल पाए और इसके लिए हम उपभोक्ता से संबंधित डाटा को इस्तेमाल करेंगे। उस डाटा के साथ हम उपभोक्ता के साथ संबंध अच्छे करेंगे कि उपभोक्ता क्या चीज़, जैसे हम कोई चीज़ ऑनलाइन मंगा रहे हैं तो जैसे हम एक चीज़ सर्च मारते हैं ना, उससे रिलेटेड कई सारी चीज़ आ जाती हैं। किस वजह से? डाटा एनालिसिस की वजह से, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की वजह से, जो कि बड़ी-बड़ी कंपनियां यूज़ करती हैं। तो M S C, S C M की पहला प्रोसेस क्या है कि हम उपभोक्ताओं के साथ संबंध पर ध्यान देंगे। फिर कस्टमर सर्विस मैनेजमेंट यानी कि उपभोक्ता सेवा की बात करेंगे। अब हमें पता चल गया कि उपभोक्ता की क्या डिमांड है, तो हम ये बात करेंगे कि उत्पाद जब बने तो फिर वो कैसे वहाँ तक पहुँचे। फिर हम सप्लायर रिलेशनशिप मैनेजमेंट की बात करेंगे। जितने भी हमारे सप्लायर्स हैं उनके साथ हमारे अच्छे संबंध होने चाहिए, क्योंकि वही हमें मार्केट के बारे में बता रहे हैं, वही हमारे सामान को मार्केट तक पहुंचा रहे हैं। तो ऐसे में जो हमारे सप्लायर्स होंगे हम उनको चुनते समय ये देखेंगे, वरीयता देंगे लोगों को जिनके पास स्पेशल क्वालिटी होगी, जिन पर हम विश्वास कर सकें, जिन्हें अनुभव हो, और इस, हम ये भी चाहेंगे सेवाओं का मूल्य कम से कम हो। चौथी चीज़ होगी विनिर्माण प्रवाह प्रबंधन यानी कि मैन्युफैक्चरिंग फ्लो मैनेजमेंट। इसके अंतर्गत क्या होगा, उत्पाद को फैक्ट्री से बाहर जाने और अंदर आने संबंधित जितनी भी गतिविधियां वो सारी इसमें होंगी। फैक्ट्री से अंदर क्या सामान आएगा और फैक्ट्री से बाहर क्या सामान जाएगा, ये सारी चीज़ें मैन्युफैक्चरिंग फ्लो मैनेजमेंट में आएगी। फिर आएगा डिमांड मैनेजमेंट, जिसमें उपभोक्ता की आवश्यकताओं को समझने पर ध्यान दिया जाएगा। और जब आपको उपभोक्ता की आवश्यकताएं समझ में आ जाएंगी तो आप क्या करोगे, ऑर्डर फुलफिलमेंट यानी कि ऑर्डर की पूर्ति करोगे।
आफ्टर that उत्पाद का विकास होगा और उसे बाजार में भेज दिया जाएगा, यानी कि वाणिज्यीकरण, प्रोडक्ट डेवलपमेंट एंड कमर्शियलाइजेशन। नए नए उत्पादों को विकसित करने और मार्केट में परिचित कराने के लिए एक रूपरेखा उपलब्ध करवाई जाएगी इसके माध्यम से। और रिटर्न्स मैनेजमेंट, इसका संबंध उन कार्यों के साथ है जो वापसी से जुड़े होते हैं, यानी कि रिवर्स लॉजिस्टिक्स से जुड़े होते हैं। तो यदि क्वेश्चन आपका ये आता है कि आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन में कौन-कौन सी गतिविधियां और प्रक्रियाओं का प्रयोग किया जाता है, तो I hope so आप इस प्रश्न का उत्तर देने में सक्षम हैं। आगे चैप्टर में जो बात की गई है वो ये बात की गई है जो ये आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन है, इसके टूल्स को अगर हमें लागू करना है तो किन-किन क्षेत्रों में लागू करेंगे, यानी कि उत्पादन श्रृंखला प्रबंधन को अगर हमें बनाए रखना है, इस चैन को बनाए रखना है, तो हमें किन-किन क्षेत्रों की ज़रूरत पड़ती है जो इस चैन में पूरी तरीके से काम करते हैं, यानी कि इसके पूरे नेटवर्क को हमें समझना पड़ेगा। तो जैसा कि हम जान समझ चुके हैं अब तक पढ़ के कि जो एक आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन होती है, इसका सबसे सबसे बड़ी बात ये होती है कि समय से वस्तुओं का निर्माण हो और समय से ही उपभोक्ता तक पहुँच जाए, क्योंकि सारा खेल टाइम मैनेजमेंट का है। टाइम से बहुत पहले चीज़ें मिलें तो भी दिक्कत और टाइम के बाद मिले तो भी दिक्कत। तो जो टाइम मैनेजमेंट है ये सबसे बड़ी बात होती है। फिर माप प्रबंधन और अनुकूलन चीज़, जो जैसे कि अगर हमारा कोई स्टॉक है, कोई गोदाम है, तो हम क्या करेंगे, हम ये देखेंगे, ये सारी की सारी चीज़ें वैसे ना सातवें चैप्टर में हम बात कर चुके हैं भांडागार में, तो सातवें चैप्टर की वीडियो आप देख सकते हैं, इसलिए मैंने पहले वो वाली वीडियो बनाई है ताकि आपको चीज़ें समझ में आ पाएँ। तो एक भांडागार में क्या होता है, माप होता है, यानी कि चीज़ों को मेजरमेंट होता है, फिर मैन प्रबंधन होता है, फिर ये देखा जाता है वो किस जलवायु के अनुकूल है, क्या यहाँ पर ये सामान रखा जा सकता है या नहीं रखा जा सकता, इस सब की बातें होती हैं। अब बात ये आती है वो कौन-कौन से क्षेत्र हैं जो सप्लाई चैन को प्रभावित करते हैं। तो वो यहाँ से ये सारी चीज़ें हम पहले से पढ़ चुके हैं। तो सप्लाई चैन को प्रभावित करने वाले जो क्षेत्र हैं उनमें से सबसे पहला क्षेत्र है शिपिंग, यानी कि नौ परिवहन स्थिति। माल आपका बाहर से आ रहा है या बाहर जा रहा है इंटरनेशनल लेवल पर, तो इंटरनेशनल लेवल पर शिपिंग की स्थिति पता लगाने में आज बड़े पैमाने पर टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा रहा है। अब आप कहेंगे नौ परिवहन केवल इंटरनेशनल लेवल पर होता है या नेशनल लेवल पर भी हो सकता है? बिल्कुल नेशनल लेवल पर भी हो सकता है। ये आपने कोई माल ऑर्डर किया है, ठीक है, आप उसकी शिपिंग की स्थिति अब देखेंगे कि अब वो माल कहाँ पर पहुँचा है। इसके लिए हम बड़े पैमाने पर किसका यूज़ करेंगे, टेक्नोलॉजी का, यानी कि हमें यहाँ पर तीसरे पक्ष की जरूरत पड़ेगी। फर्स्ट पार्टी वो जो सामान मंगा रही है, सेकंड पार्टी वो जो सामान दे रही है, और थर्ड पार्टी वो जिसकी मदद से हम इसको ट्रैक कर रहे हैं। तो शिपिंग स्थिति जो है वो उपकरण भेजे गए सामान का पता लगाने का एक सिंपल सा तरीका है, और ये नेटवर्क टेक्नोलॉजी की वजह से बहुत ही आसानी से उपलब्ध हो रहा है। तो शिपिंग समझ गए आप कि पहला क्षेत्र कौन सा है जो इस चैन को प्रभावित करता है, वो है शिपिंग।
दूसरा है ऑर्डर प्रोसेसिंग, ये भी तकनीक आधारित है। अगर आपके पास सॉफ्टवेयर उपलब्ध हैं तो आपको ये पता चलेगा कि आपकी ऑर्डर प्रोसेसिंग कितनी है। इससे हमें ये पता चल पाएगा कि काम बहुत आसानी से हो सकता है और अत्यधिक कुशलता से हो सकता है। जो ऑर्डर प्रसंस्करण है ये सभी कार्यों कर सकता है, यानी कि जो ऑर्डर प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजी और ऑर्डर प्रोसेसिंग जो सॉफ्टवेयर है वो बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। बिल बना सकते हैं, बिक्री के ऑर्डर को तैयार कर सकते हैं, ऑर्डर प्रबंधन को पूरा कर सकते हैं। मैनुअल जो पुराने तरीके से ऑर्डर थे उन सबको मैनुअल तरीके से कर सकते हैं। जैसे पहले जो समय ज़्यादा लगता था वो अब बहुत कम लगेगा। यानी कि शिपिंग के क्षेत्र से जुड़ी होगी सप्लाई चेन, ऑर्डर प्रोसेसिंग से जुड़ी होगी, फिर सप्लायर मैनेजमेंट से जुड़ी होगी। सप्लायर मैनेजमेंट में हम क्या अध्ययन करेंगे तो देखो, सप्लायर मैनेजमेंट में वो सारे काम होते हैं जो उन टूल्स का यूज़ करते हैं, उन उपकरणों का प्रयोग करते हैं जो आपूर्तिकर्ता प्रबंधन को आसानी से मिल जाए, वो उसे और अच्छा बना दें, हम ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर पाएँ कि कौन सा आपूर्तिकर्ता वर्तमान आपूर्ति श्रृंखला में सबसे ज़्यादा योगदान दे रहा है। इस सूचना का प्रयोग फिर से करने के लिए मोल तोल या आपूर्तिकर्ता बदलते समय बिना आपूर्ति रोके लागत कम करने के लिए भी किया जा सकता है। यानी कि हमारा कौन सा सप्लायर अच्छा काम कर रहा है, कौन सप्लायर अच्छा काम नहीं कर रहा है, अगर कोई सप्लायर अच्छा काम नहीं कर रहा है तो उसकी जगह कौन सप्लायर को हम रख सकते हैं। इस सारी चीज़ों का ध्यान सप्लायर मैनेजमेंट में रखा जाता है। फिर अगला है मैनेजिंग बर्ड्स एंड स्पेंडिंग, यानी कि बोली और व्यय प्रबंधन। इसमें खरीदना और भुगतान होगा। ये देखा जाएगा चीज़ें कहाँ खर्च हो रही हैं और कहाँ कितना समय लगेगा, कहाँ माल का स्टोर किया जाएगा और आफ्टर that कितने का सामान बिकेगा। अधिक से अधिक प्रॉफिट और कम से कम कॉस्टिंग की बात होती है, यानी कि लागत कम से कम लगे और प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा लगे, यही प्राइवेट सेक्टर का नियम है। अगली चीज़ हम ध्यान रखेंगे डिमांड फॉरकास्टिंग का, यानी कि मांग का पूर्वानुमान। देखिए, एक अच्छे उद्यम करती करता यानी कि एक अच्छे जो बिजनेसमैन है उसकी पहचान ये होती है कि वो बाजार का ना भविष्य भाप लेता है। हालाँकि इसके लिए वो बड़े पैमाने पर उच्च कोटि के लोगों को अपनी कंपनी में रखता है जिनका ज्ञान इस कंपनी के काम आता है। बिजनेस मैनेजमेंट के लोग हो सकते हैं, बहुत सारे इंजीनियर भी हो सकते हैं जो ना बाजार की डिमांड को पहले से भाप लेते हैं कि इस चीज़ की ज़रूरत आने वाले समय में पड़ेगी। तो एक प्रभावी वस्तु सूची कार्यप्रणाली के लिए ग्राहक और उपभोक्ताओं की वस्तु के मांग का अनुमान लगाने की आवश्यकता होती है। भविष्य की आवश्यकताओं का अनुमान लगाया जाता है और उसी के माध्यम से फिर प्रोडक्ट बनाया जाता है, तभी आप बहुत अच्छे से प्रॉफिट कमा सकते हैं। इसके अलावा अगला जो क्षेत्र है वो है सहयोगी पोर्टल उपकरण, यानी कोलैबोरेशन पोर्टल टूल्स। इसमें क्या होगा, इसमें हम बात करेंगे कम्युनिकेशन सिस्टम की। इसमें हम बात करेंगे, इसमें ऐसे मामले होंगे जो मार्ग की बाधाएँ, ऑर्डर के मुद्दे और कई अन्य तरह के मामले सारे के सारे इसमें लाएँगे। पोर्टल के प्रयोग से हमें जितनी भी जो संबंधित हमारी पार्टियाँ हैं उसके बारे में जानकारी मिलेगी, ऑर्डर के बारे में पहले से पता चलेगा, उत्पाद का वर्णन पता चल जाएगा, खरीद ऑर्डर, शिपमेंट का इतिहास, सारी चीज़ें हमें पहले से पता चल जाएंगी सहयोगी पोर्टल उपकरण में। अगला है एनालिटिक्स एंड रिपोर्ट टूल्स, यानी कि विश्लेषकी और रिपोर्ट उपकरण।
ये भी टेक्निकल आधारित है। आपूर्ति श्रृंखला सॉफ्टवेयर द्वारा सूचना इकट्ठी करेगी, फिर उसकी रिपोर्ट तैयार करेगी और उसे आगे बढ़ाएगी। यह आपूर्ति श्रृंखला का सबसे महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजी है। इससे बहुत सारा डाटा मिल जाता है। अब हमें मांग के बारे में पहले से पता चल जाता है। इसके अलावा जो हमारी सप्लाई में गलतियाँ हुई हैं, उन गलतियों का उत्तर भी हमें पहले से पता चल जाता है और हम उन्हें सुधार कर अपनी व्यवसायिक कमियों को दूरा दूर कर सकते हैं। इसके बाद आती है आज के टाइम पे सबसे बड़ी बात सिक्योरिटी टूल्स की। देखिए, हम बहुत सारे, हम अपने क्रेडिट कार्ड का यूज़ कर रहे हैं, डेबिट कार्ड का यूज़ कर रहे हैं, इसके अलावा कई बार हम चेक भी दे रहे हैं, इसके अलावा कई बार हम अपने आइडेंटिटी प्रूफ भी दे रहे हैं। तो ऐसे हमारा डाटा चोरी भी तो हो सकता है। तो इस डाटा की चोरी ना हो, इसके लिए ना सिक्योरिटी टूल्स बहुत ज़रूरी हो गए हैं। आज आपूर्ति श्रृंखला में इस चीज़ पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है कि सुरक्षा के प्रति बिल्कुल भी लापरवाही ना हो, क्योंकि अगर सुरक्षा के प्रति जरा से भी लापरवाही तो हमारा व्यापार खतरे में आ सकता है। आज डाटा की चोरी व्यापार के बीच गंभीर समस्या बन चुकी है, जो कि भागीदारों और उपभोक्ताओं को पूरी तरीके से प्रभावित कर रही है। ये कंपनी की प्रतिष्ठा को प्रभावित कर सकती है यदि आपके ऊपर डाटा चोरी का इल्जाम लग गया तो। अगर कोई व्यक्ति सामान खरीद रहा है किसी फर्म से तो वो पासवर्ड दे रहा है, क्रेडिट कार्ड दे रहा है, व्यक्तिगत जानकारी दे रहा है और ऐसे वो जानकारी खो भी तो सकती हैं। तो ऐसे में जो सप्लाई चेन मैनेजमेंट है वो इस चीज़ का जरूर ध्यान रखेगा और इसके लिए वो सिक्योरिटी टूल्स की सहायता लेगा। ऐसे में वो अपने लोगों को केवल उतनी जानकारी देगा जितनी जानकारी उनके लिए ज़रूरी है, यानी कि जो एम्प्लॉय काम कर रहा है उसको बस अपने काम संबंधी जानकारी होगी ताकि उसका काम ना रुके, बस। इसके अलावा उसे कोई जानकारी नहीं होगी वो क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा। और अगला है अनुपालन उपकरण। आजकल उपभोक्ताओं को ये जानने की बहुत चिंता रहती है कि उत्पादन कहाँ तैयार हो रहा है, मैन्युफैक्चरिंग कहाँ से हो रही है, कंपनी कहाँ की है, उत्पादन कैसे हो रहा है, कैसे बन रही है चीज़ें। तो ये सारी चीज़ें हमें अनुपालन उपकरण के द्वारा ही प्राप्त की जा सकती हैं। तो ये क्षेत्र हैं हमारे आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन को जो प्रभावी करते हैं, आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन को बनाए रखते हैं। इनकी जानकारी के बिना आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन अधूरी सी रह जाएगी। अब बात ये आती है कि जो सप्लाई चेन मैनेजमेंट है, आज इसके सामने चुनौतियाँ क्या हैं। देखिए, सप्लाई चेन मैनेजमेंट के सामने जो चुनौतियाँ रहती है वो हमेशा रहती है मैन्युफैक्चरिंग की, कि क्या उत्पादन किया जाए और अगर उत्पादन किया जाए तो कैसे किया जाए, उसकी गुणवत्ता कैसी हो, हमारी बाज़ार के हिसाब से होगा या नहीं होगा, उपभोक्ता की परचेसिंग पावर के हिसाब से होगा कि नहीं होगा, यानी कि ग्राहक उसे खरीद पाएगा या नहीं खरीद पाएगा। ये सारी चीज़ें आज बहुत बड़ी चुनौतियाँ बन चुकी हैं। तो आपूर्ति श्रृंखला की जो शुरुआत से चुनौती रही है वो ये रही है कि उपभोक्ता के हाथ में उत्पाद को कैसे पहुंचाया जाए। उत्पादन सूचियों को समेकित किया जाता है। इसके लिए किसी उत्पादन के लिए उत्पादन के पूरे प्रोसेस में कितना समय लगेगा, वस्तु का उत्पादन में क्या-क्या माल लगेगा और कितनी कॉस्टिंग आएगी, इन सब की जानकारी फिर इसमें रखी जाती है।
अगला है डाटा एनालिसिस में, यानी कि डेटा विश्लेषण। डाटा का जो प्रबंधन है, आंकड़ों का जो प्रबंधन है, आंकड़ों के जो विश्लेषक हैं, आंकड़ों के जो इंजीनियर हैं, ये सब चीज़ें इस पर बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं। इसके लिए बड़े-बड़े इकोनॉमिस्ट काम करते हैं, ठीक है। तो डाटा विश्लेषक ना आज एस सी एम में बहुत बड़ी भूमिका निभाता है, क्योंकि अगर उपभोक्ता का डाटा हमें पहले से पता है, हमें पता है कि किस क्षेत्र के उपभोक्ता किन चीज़ों का यूज़ ज़्यादा करते हैं, किस क्षेत्र के उपभोक्ता किस चीज़ों का यूज़ कम करते हैं, तो उस हिसाब से हम बाज़ार को प्रभावी बनाते हैं। लेकिन ये जब भी हो सकता है जब हमें पहले से ही आंकड़ों के बारे में पता हो। तो ये दूसरी बड़ी समस्या है। तीसरी बड़ी समस्या है प्राप्ति। प्राप्ति वो चीज़ है जो कई स्तर पर होती रहती है, यानी कि जब मैं एक औद्योगिक इकाई खोलूंगा तो सबसे पहले मेरी प्राप्ति क्या होगी? कच्चे माल की, मशीनरी की, बहुत सारे टूल्स की, तो इस सब की प्राप्ति मेरी होगी। अब मेरा माल तैयार है तो समस्या ये कि उपभोक्ता तक प्राप्ति कैसे हो, तो हर स्टेज पर प्राप्ति की भूमिका आएगी। तो प्राप्ति वह खरीद है जो उत्पादन के लिए कच्चे माल को पहचानने और खरीदने पर ध्यान देती है, तभी तो सप्लाई चेन बनी रहती है। हर एक बंदा बहुत सारी जगह से जुड़ा हुआ है। ऐसे में कामों की एक बहुत बड़ी श्रृंखला सी चल जाती है जो कि एक दूसरे पर टिकी हुई है कि हाँ भाई एक सामान है तो इसके लिए कच्चा माल यहाँ से आएगा, टूल्स यहाँ से आएंगे, मशीनरी यहाँ से आएगी, पैकिंग होना तो गत्ता वहाँ से आएगा, पॉलीथीन वहाँ से आएगी, फिर जाना है तो ट्रांसपोर्टेशन ऐसा हो जाएगा। फिर यही चीज़ उपभोक्ता भी कि चीज़ें कैसे आएंगी, यहाँ पर आएंगी, वहाँ पर आएंगी, मुझे लेने जाना पड़ेगा। तो ये जो प्राप्ति है ना, ये संगठन के हर भाग को प्रभावित करती है। अब बात आती है अगली चीज़, ट्रांसपोर्टेशन बड़ी समस्या है। ट्रांसपोर्टेशन की अगर हम बात करें तो जो इसकी को, कोई भी सामान की जो कॉस्टिंग है उसमें थर्टी परसेंट ना ट्रांसपोर्टेशन का हिस्सा आता है। और ऐसे में उत्पादन करता ये चाहता है कि उसकी कॉस्टिंग कम से कम आए, लेकिन अचानक से जब ट्रांसपोर्टेशन के जो रेट बढ़ते हैं, ये एक थर्ड पार्टी सिस्टम होता है ट्रांसपोर्टेशन, यही कच्चे माल को बाजार ओ कारखानों तक और कारखानों से बने हुए सामान को बाजार तक पहुंचाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर रहा है। ऐसे में ट्रांसपोर्टेशन तो व्यापारिक क्रियाओं की एक धमनियों की तरह काम कर रहा है। तो ट्रांसपोर्टेशन तो एक बहुत बड़ी चुनौती है ही है और इसको हल करना भी हर किसी के बस की बात नहीं है। अगली बात आती है कस्टमर सर्विस की। हमेशा व्यापार में उपभोक्ता की संतुष्टि सबसे बड़ी संतुष्टि रही है। आप अपनी संतुष्टि करने डजेंट मैटर, उपभोक्ता संतुष्ट है तो आप अपने आप संतुष्ट हो जाएंगे। तो आज आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन में उपभोक्ता संतुष्टि पर, ग्राहक संतुष्टि पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। इसके अलावा आपूर्ति श्रृंखला को अगर हमें अच्छा बनाए रखना है, आपूर्ति श्रृंखला को और विकसित करना है, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा? इसके लिए हमें ये करना होगा कि नई-नई तकनीक जो आ रही हैं उनको भी समय समय पर अपनाना होगा। यानी कि जो आपूर्ति श्रृंखला है, इसे ज्ञान के आधार पर रोज़ परिवर्तित करना होगा। इसी को हम बोलेंगे नवोन्मेषण। नवोन्मेषण मतलब नई नई चीज़ों का उपयोग, नई नई तकनीकों का प्रयोग। तो नई नई तकनीकों का प्रयोग करके एक व्यापारी अपनी वस्तु सूची और संभारण के कार्य में सुधार ला सकता है और उसे और भी ज़्यादा अच्छा बना सकता है। इसके लिए हमें क्या करना होगा? इसके लिए हमें भविष्य बताने वाले जो विश्लेषकी हैं और ऐसी जो मशीनें हैं उनको रखना होगा। तो देखिए, बहुत बड़े बड़े संगठनों में बहुत बड़े ही बड़े ऐसे लोगों को रखा जाता है जिन्होंने मैनेजमेंट की डिग्रियाँ ले रखी हैं, जिनका मैनेजमेंट के क्षेत्र में बहुत अच्छा अनुभव है। तो ये लोग पता है क्या करते हैं? ये लोग डाटा के आधार पर, आंकड़ों के आधार पर भविष्य के पूर्वानुमान लगा सकते हैं। तो ऐसे में जो हमारी आपूर्ति रुक सकती है अगर कहीं, तो उसके बारे में हमें पहले ही पता चल पाएगा। बाजार किस करवट बैठेगा इसके बारे में आप पहले ही पता चलता है। आजकल आप अखबार पढ़ोगे ना तो आपको पहले पता चल जाएगा किसके शेयर बढ़ेंगे, किसके शेयर कम होंगे। ऐसी चीज़ें ना मोस्टली जो बड़े-बड़े लोग हैं जिन्हें इकोनॉमिक्स का बहुत ज़्यादा ज्ञान है, बिजनेस मैनेजमेंट का बहुत ज़्यादा ज्ञान है, इस फील्ड के वो लोग माहिर है ना, ऐसे लोगों को बड़ी-बड़ी कंपनियां अपने यहाँ रखती हैं ताकि डिमांड के बारे में पहले से ही पता चल पाए। इसके अलावा इससे और क्या फ़ायदे हैं? इससे फ़ायदे हैं कि कारपोरेट कार्डों से आपूर्ति श्रृंखला भुगतान को हम और अच्छे से बना सकते हैं। ये ना ऑटोमेटिक भुगतान आपूर्ति श्रृंखला है जिससे आपूर्ति श्रृंखला में समय कम लगता है और गलती की गुंजाइश बहुत कम होती है, क्योंकि कारपोरेट जो कार्ड है इससे भुगतान होने पर इनवॉइस बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। ये अपने आप ही स्वचालित होते हैं और सुरक्षित होते हैं। आज के समय में इन कार्डों का बहुत ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है। वर्तमान सीमा रेखाओं के पार महत्वपूर्ण रणनीतियाँ। कई कंपनियां नई नई खोजें आपूर्ति श्रृंखला में कर रही हैं। वो इस बात पर ध्यान दे रही हैं कि वर्तमान साझेदारी को और कैसे अच्छा बनाया जा सकता है। उपभोक्ता और सप्लायर के बीच में संबंध और सप्लायर और कंपनी के बीच में संबंध और अंततः उद्योगपति और ग्राहक के बीच में संबंधों को कैसे रखा जा सकता है। इसके साथ साथ परिचालन जो तकनीकें हैं इनमें कैसे सुधार लाया जा सकता है। अधिकांश कंपनियां आज अपनी सप्लाई चेन डिपार्टमेंट में इसे और अच्छा करने के लिए नई नई तकनीकों का यूज़ कर रही हैं, अपनी दक्षता को बढ़ा रही हैं। जापान में जो बिजनेस सुधार है, जापान आज तकनीक की दुनिया में सबसे आगे है। जापान में जो बिजनेस सुधार का सिद्धांत है ना, इसे काइजन सिद्धांत कहते हैं। ये एक ऐसी प्रक्रिया जो टीम वर्क की बात करती है। टीम वर्क हो, व्यक्तिगत अनुशासन हो, उन्नत हौसले हो कि हमें आगे बढ़ना है, क्वालिटी वाला सर्किल हो पूरा का पूरा, और सुधार के लिए हर एक व्यक्ति अपना सुझाव दे सके। यही काइजन सिद्धांत के पांच तत्व हैं और यही किसी मैनेज किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को आगे बढ़ा सकता है। तो इस चैप्टर में इतना ही दिया है। I hope so इस चैप्टर से जितने प्रश्न बनने हैं उन प्रश्नों के उत्तर देने में आप सक्षम हैं। आगे इस चैप्टर का एक छोटा सा निष्कर्ष दिया है। I hope so ये चैप्टर आपको समझ में आया होगा। लगातार कमेंट बता के अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।